हम देखते हैं कि ग्रैंड प्रीस्ट मेरियम को एक अलग डायमेंशन में भेजने के लिए एनर्जी बॉल को तैयार करने लगते हैं और वो एनर्जी इस्तेमाल करने की वजह से ग्रैंड प्रीस्ट को बहुत सारी चोटें आती है और वो ज़मीन पर गिर जाते हैं। इसके बाद ग्रैंड प्रीस्ट जेनोसामा से कहते हैं, जेनोसामा आप यहाँ से चले जाइए, इसे मैं देख लूँगा। लेकिन तभी हम देखते हैं कि मेरियम किसी भी तरीके से ग्रैंड प्रीस्ट के अटैक को बहुत ही आसानी से कैंसिल कर देता है और जेनोसामा ये देखकर बहुत ही ज़्यादा चौंक जाते हैं और कहते हैं, आखिर ये कैसे हो सकता है? इसके बाद फिर मेरियम कहता है,
मैंने कई सालों से लगातार तुमसे लड़ने के लिए ट्रेनिंग की है और मैं अब तुमसे नहीं हारने वाला जेनोसामा।
ग्रैंड प्रीस्ट मेरियम को ऐसा देखकर कहते हैं, आखिर ये कैसे हो सकता है? मैंने तो इसे दूसरे डायमेंशन में भेज दिया था, मेरे हमले का इस पर कोई भी असर क्यों नहीं हुआ? इसके बाद मेरियम कहता है,
मैं बनूँगा न्यू किंग ऑफ़ एवरीथिंग।
और फिर इसके बाद हम देखते हैं कि मेरियम ग्रैंड प्रीस्ट को अपने खुद के बनाए हुए यूनिवर्स में कैद कर देता है। और फिर इसके बाद मेरियम कहता है,
ये तो वाकई में बहुत ही आसान था और अब से मैं हूँ the new king of everything.
और वहीं दूसरी तरफ़ हम देखते हैं कि गोकू अपने घर पर जाता है, लेकिन जैसे ही वो अपने घर पे पहुँचता है, वो देखता है कि उसका घर टूटा हुआ है और पूरी तरीके से तबाह हो चुका है। गोकू ये देखकर बहुत ही ज़्यादा चौंक जाता है और कहता है, नहीं, चीची, गोटेन! और तभी हम देखते हैं कि वहाँ पर कोई होता है जिसने चीची और गोटेन को बहुत ही बुरी तरीके से मार दिया था और वो गोकू से कहता है,
तुम आखिर क्या देख रहे हो गोकू?
गोकू ये देखकर बहुत ही ज़्यादा घबरा जाता है कि उसकी फैमिली को उस शैतान ने मार दिया था। इसके बाद गोकू कहता है, नहीं, क्या ये?